Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम सांभर और डोसे की रेसिपी लेकर आए हैं। तो एक कटोरी हमने दाल लिया है, दाल को अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद हमने उसमें दो कटोरी के, तीन कटोरी के करीब हमने उसमें पानी ऐड कर दिया, नमक ऐड किया और हल्दी, इन सबको मिलाकर और हम इसको रख देंगे गैस पे पकने के लिए। तीन विसिल तक आने तक दाल को अच्छे से पकाएंगे ताकि वो मैशी हो जाए। और सांभर के लिए हमें ये सारी वेजिटेबल्स हैं, आप चाहो तो और भी डाल सकते हो। तो हमने सभी को चॉप कर लिया है छील करके और कढ़ाई रखी है, कढ़ाई में मस्टर्ड Oil डाला, एक दालचीनी का टुकड़ा डाला, जीरा डाला और कुछ कड़ी पत्ती इसको ऐड कर दिए। इन सभी को थोड़ी देर तक के लिए भुनने देंगे। उसके बाद हमने मिर्ची डाला, लहसुन और अदरक डाल दिया। इन सभी को भी अच्छे से मिलाकर थोड़ी देर तक पकने के लिए। ये सारी चीज़ें हमारी हो चुकी हैं तो हमने इसमें प्याज ऐड कर दिया। आप चाहो तो प्याज लहसुन नहीं खाते तो आप स्किप कर सकते हैं। इन सभी को अच्छे से मिलाकर भुनने देंगे, थोड़ा सा ज़्यादा प्याज को नहीं भूनेंगे। और उसी स्टेज पे हम इसमें सारी सब्जियां जो हमने कट करके रखी हैं और सब्जियों को थोड़ा सा टुकड़े उनके थोड़े बड़े-बड़े काटें आप, ताकि वो गले नहीं जल्दी। और इन सभी को चलाते हुए थोड़ी देर तक मीडियम फ्लेम पर पकने दीजिए ढककर। तो देखिए थोड़ी देर तक ये ढककर पक चुकी हैं। तो अब हम इसमें हल्दी और थोड़ा सा ही नमक ऐड कर, क्योंकि हमने दाल में भी नमक डाला है तो ज़्यादा ना हो जाए। और इसी स्टेज पे हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे और थोड़ा सा नमक, ताकि टमाटर हमारे अच्छे से गल जाएं, और ढक देंगे। तो देखिए टमाटर हमारा गल चुका है, सारी सब्जियां भी हमारी पक चुकी हैं। तो अब स्टेज पे हम sambar masala वो ऐड कर देंगे। दो चम्मच के करीब आप इसमें sambar masala ऐड कर दीजिए। इसको ऐड करके थोड़ी देर तक चलाते हुए मसाले को भून लेंगे। तो हमने इसे थोड़ी देर चलाकर भून लिया। अब ये तैयार है। तो दाल जो बनाकर रखा है हमने उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और चला लेंगे और कुछ पानी भी ऐड कर देंगे ताकि हमारा जो सांभर है वो बहुत थिक ना हो। और पानी ऐड करके थोड़ी देर तक के लिए उसे ढककर पकने देंगे जब तक उसमें एक दो उबाल आ ना जाए। तो देखिए सांभर हमारा बनकर रेडी है।
तो इस स्टेज पे हम इसमें थोड़ा सा हरी धनिया कट करके रखा उसे डाल देंगे। अब चलते हैं हम डोसे की तरफ। तो डोसा बनाते तो ये इंस्टेंट डोसा बनाने के लिए हमने ये मार्केट से ये इडली का बैटर लेकर आया। बहुत ही अच्छा रहता है, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिए और बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। बस कुछ भी नहीं करना है आपको, बस पैकेट खोलो और बस उसे अच्छे से मिलाओ और बस हो गया हमारा डोसा का बैटर तैयार। और तक का तवा रखा, उसमें थोड़ा सा Oil डाल के हल्का सा ग्रीस कर दिया था और बैटर डाला और सभी को बैटर को अच्छे से आप पतला फैला दीजिए और मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकने के लिए थोड़ी देर छोड़ दीजिए। और थोड़ा सा Oil हम ऊपर से, तो हमारा ये डोसा देखिए क्रिस्पी ब्राउन ब्राउन हो चुका है। तो ये देखिए डोसा हमारा बनकर तैयार है। तो आप भी ज़रूर बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए। अगर हमें आपको हमारी यह रेसिपी अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।